आपके साथ वीटेमीन वाली वेजीटेबल्स की रेशेपी रेशेपी, और इस वीडियो में मैं आपके साथ शेर करूंगी वीटेमीन उरेशेपी रेशेपी, लेमन और ओरंजेज और फुल ओफ वीटेमीन poking C, इन दिस वीडियो विल शो यू लेमन ओरेंज स्क्वैश यह बहुत ही रिफ्रेशिंग ड्रेंग है और समर में भी यह बहुत ही ज्यादा हेल्फुल होती है आपके एनरजी मेंटेन करने में सो मेरे साथ वीडियो में एंटक बने रही है कीप होचिंग स्क्वैश बनाने के लिए यहां लेंगे तीन ओरेंजेस यह राउंड हाफ केजी के आसपास होंगे चार से पाच लेमन दोनों चीजों को कट करके जूस निकाल लें याद रहे जादा स्क्वैश ना करें स्क्वैश बनाने के लिए हमें चाई होंगा शुगर सिरप इसके लिए ले दो कप शुगर एक कप पानी अब इसे पास से छे मिनिट तक धीमियाज पर पकने दें कंसिस्टंसी चेक कर लें सिरप थोड़ा स्टीकी चाहिए या तो फिर वन स्ट्रिंग चाहिए अब इसे एक पोल में ट्रांसफर कर लें और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दें शुगर शिरप अच्छी तरह से ठंडा हो जाने दे उसके बाद ही जूसस आड़ करें अब इसमें आड़ करें लेमन और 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 जूस जूसस निकालते वक्त लेमन और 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 इंजेस को ज्यादा स्कुईज ना करें वरना इसका जो बीटर फ्लेवर है वो भी सिरप मे आड़ हो जाएंगा और सिरप बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले इस सिरप को आप छे मैने के लिए रेफ्रिजिरेटर में स्टोर करके रख सकते हैं और गर्मियों के मौसम में आप इसे जब चाय तब स्टेमाल कर सकते हैं अब भी आपको ये डिंक सर्फ करनी है ग्लास में आड़ करें कुछ आइसक्यूग पोर करें लेमन औरेंज स्क्वैश एड़ करें पानी और इस हेल्दी और रिफ्रेशिंग ड्रिंक को इंजोई कीजिए अपनी फैमिली के साथ इन दिनों अपनी बोडी को जादा से जाद हैडरेट रखे घर पे रहे और गॉर्णमेंट के गाइडलाइन को फॉलो करें अगर आप मेरे चैनल पे नए हो दू सब्सक्राइब मैं चैनल और प्रेस बेल आइकन तो गेट नोटिफिकेशन आफ नू वीडियो सी यू सून विद अनधर वीडियो अंतिल देन एट हेल् स्थे हड़िः थाइडर थाइड़ थाइड वीडियों यू वीडियों अधर नाइड के वाची है